प्रेंड्स मैं हूँ आपकी होस्ट अलका और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइट निज्ज में आप सभी के लिए लेकर आई हूँ स्पेशल प्रोग्राम आज इस स्पेशल प्रोग्राम में हम बात करेंगे बच्चन फामली के बारे में जी हाँ बॉलवर्ट की सबसे जानी मानी फामली बच्चन फामली बच्चन के बारे में कहा जाता है कि ये बड़े दिलदार है फिर चाहे बिगबी अमिताब बच्चन क्यों ना हो इश्वरे राय बच्चन क्यों ना हो अभिशेग बच्चन क्यों ना हो या फिर जया आमली जो एक perfect frame में नजर आती है इन्हें लेकर कहा जाता है कि ये social work करते हैं और जिसे बिलकुल भी गलट है राया नहीं जा सकता जी हाँ अमिताब बच्चन की जो दरिया दिली है वाकसर ही देखने को मिली है लेकिन अमिताब बच्चन की एक दरिया दिली गाउवालों को ब बताएंगे क्यों एश्वर्या का नाम वहां पर भारी पड़ गया कैसे अमिताब बच्चन ने एक वादा किया था उन गाउवालों से और उस वादे को 10 साल के उपर होने जो आ रहा है लेकिन वो वादा अमिताब बच्चन ने तोड़ दिया आखिर क्या है उसके पीछे की वज़ा अमिताब बच्चन ने जो वादा किया था वादे से गाउवाले इतने खुश हो गये थे उन्हें लगा क्यों को सपनों को पंक लग गये हैं और उन पंकों से वो उडान भरने लगे थे हर जगा खुशी का माहुल फैल गया था लेकिन वो खुशी जो धीरे धीरे होती गई और उस बात को 10 साल हो गए और बच्चन पामली को शाइब ये बात याद भी है या नहीं इसका तो पता नहीं लेकिन किमा ने टुद गाउवालों ने जो उनそうそう वादा किया था तो वो वादा तो बच्चन फामली की तरफ से पूरा नहीं हुआ इस लिए उन्हों फिर से चर्चाओं में हैं और एक बार फिर से इसकी बाजा बने हैं सदी के महानायक अमिताब बच्च है आज से करीब 10 साल पहले इस गाउं में सदी के महानायक यहां आए गाउंवालों से एक बादा किया था आमिताप की बात सुनकर मानों समय जैसे गाउवालों के सपनों में पंक लग गए और वो उची उड़ान भरने लगे लेकिन उन्हें क्या पता था कि उनका सपना रियल लाइफ में ना तब्दील होकर रियल लाइफ की तरह ही रह जाएगा बता दे कि भिगपी ने दस साल पहले वादा किया था जी हाँ दरसल बारा बंकी जिले के दौलत पुर गाउं में आज से करीब दस साल पहले 2008 में भिगपी अमिताब पच्चन अपनी पत्नी जया पच्चन बेटे अभिशेक पच्चन और बहु इश्वर्या राय पच्चन के साथ वहाँ पहुचे थे अमिताब ने दौलत पुर गाउं में करीब 10 बीगे जमीन लेकर एक डिगरी कॉलेज का नीव रखी थी और उसका नाम रखा था श्रीमती इश्वर्या राय पच्चन कन्या महाविद्दाले लेकि जो जमीन अमिताब पच्चन ने ली थी 10 साल बीच जाने के बाद भी आज वो जमीत वैसी की वैसी पड़ी है ऐसे में गाउं की कुछ लोगों ने खुद अपना एक डिगरी कॉलेज बनाने का फैसला लिया और उसके लिए फंड जमा करके काम शुरू किया इस कॉलेज का निर्मान का काम लगभग पूरा हो चुका है गाउं के लोगों की महनत रंग भी लाए और जुलाई के इस कॉलेज में पढ़ाई भी शुरू हो जाएगी गाउं वालों ने इस कॉलेज को अमिताब पच्चिन की प्रॉट से बेहत करीब बनाया है दरसल ये कॉलेज गाउं के ही सत्यवान शुकला नाम की एक सिक्षिक में बनाया उन्हों ने इसके लिए लोगों का सहयोग लेकर जमीन की ववस्था किये और चंदा लेकर पैसे की ववस्था सब्तिवान शुकला ने इस कॉलेज का नाम तौलफ पुर्ट डिग्री कॉलेज रुका है राम अनुहर लोहिया अवद यूनिवर्सिटी फैजाबाद ने इसकी मानिता दी है जुलाई से यहां बी ए और बीस्थी की पढ़ाई शुरू होने जा रही है गाउ के लोगों से बात की तो उन्होंने बताया दस साल पहले जब अमिताब बच्चन अपने परिवार के साथ यहां आए तो हमें लगा कि उनका गाउ वी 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 आईपी बनने वाला है गाउ में हर तरफ लोगों में खुशी थी उनको लगा कि अब उनके बच्चे एश्वर्य राय बच्चन के नाम पर बने कॉलिक में पढ़ेंगे लेकिन उन्हें क्या पता था कि उनके सपने कभी हकीकत में बतलेंगी ही नहीं वो जब हमने गाउ में रहने वाले उन बच्चों से बात की तो खब्रों की मानी पढ़ाई करके अपने भविश्य सवार ना चाते थे उनका कहना था उन्हें अभी तक डिग्री पढ़ने के लिए काफी बूर जाना पड़ता है अब वो बहुत खुश हैं उन्हें पढ़ने के लिए कहीं जाना नहीं पढ़ेगा वो दौलत पूर डिग्री कॉलेज में अपनी आगे की पढ़ाई करेंगे वहीं गाउं के प्रधान और अमिताब बच्चन सेवा संस्थान के सच्छिफ आमेस सिंगा कहना है कि अमिताब बच्चन निष्ठा फाउंडेशन को कॉलेज बनाने के लिए दिया था जिसका अध्यक्ष जयाब बच्चन थी जब निष्ठा फाउंडेशन ने कॉलेज को नहीं बनाया तो जयाब बच्चन ने इसको बनाने की जिम्धारे अमिताब बच्चन सेवा संस्थान को दिलवाई अमिताब बच्चन की तरफ सी गाउं नहीं बना अमिट सिंग ने बताया कि बिगपी को शाय दिये लगा कि काउं की लोग उनका सपोर्ट नहीं कर रहे हैं शुरुबात में काउं की लोग अमिटाब भचिन के खिलाब थे मुकंत में वाजी में फसा दिया हाला कि अमिट को अभी भी ये विश्वास है कि अमिताब यहां कॉलेज पनवाएंगे जो वादा उन्होंने दौलत पूर की जंदा से किया उसे पूरा करेंगे आपको बता दें बहराल अमर सिंग की जनम दिन पर जब अमिताब बचने दौलत पूर में इश्वरय राय बचन कन्ना महाविद्दालिक बनाने का एलान किया तो लोगों को लगाब उनके बच्चों को पढ़ाई के लिए दूर नहीं जाना पड़ेगा लेकिन आज दस साल बीच जाने की बाद भी यहां ना तो कोई कॉलेज बना ना बनने का आसार नचरा रहे हैं गाउंवाले दभी जुआन में बच्चन परिवार पर वादा खिल करना चाते थे वल इसे के साथ आपको बता दें कि अमिताब बच्चन की गाउं बनाने का सपना जो आज अधूरा रह गया है पता नहीं गाउंवालों को लेकर यह मिसेंडेस्टरानिंग है या इनमें कोई सच्छाई वैल अमिताब बच्चन तो यहां नहीं आये लेकिन ग जादा तो वह कभी पूरा करही नहीं पार क्यूंकि आज उस बादे की बात करें तो इसे दस साल हो चुका है और अमिताब बच्चन की तरफ से इस चीज को लेकर कभी भी कोई बास सामने नहीं आई है वैल इसी के साथ आपको बता दें कि अमिताब बच्चन जिनने लेकर टेली कोई ना कोई खबर आती रहती है जहां वो लोगों की हमेशा मदद करने को तयार रहते हैं अब ऐसे में अमिताब बच्चन क्या इस बास से अंचान है क्या उन्हें इस बात के बारे में पता भी है वैल इसका तो पता नहीं लेकिन काउवालों ने इस चीज की बड़ ही ना कहीं से अगर गाव वाले जितनका यह कहना है कि अमिताब यहां जाकने तक नहीं आये हैं वेल सेलिबरिटीज को लेकर जैसा कि हम हमेशा कहते रहते हैं कई तरह की खबरे आती हैं अब उनमें से कुछ खबरों में सच्चाई होती है तो कुछ खबरों में सच्चाई नहीं होती कुछ अफाहों की रूप में सामने आते हैं वेल वैसे में अमिताब बस्टन से ही चुड़ी ये खबर सच रही या नहीं ये तो हम नहीं कह सकते लेकिन गाउवालों की माने तो जो डिक्री कॉलेज एश्वरय राय बच्चन कन्या महाविद्दाले के नाम से बनने के लिए वो फैसिलिटी गाउं के अंदर ही मौजूद हैं और वो पूरी तरह के से इस चीज की सिक्षा ले पा रहे हैं वेल तो देखा आप सभी ने कि किस तरह से गाउवालों का कहना है कि अमिताब बच्चन एक नीव रखकर गए ते 2008 में जिस पर उन्होंने कहा था कि वो वहाँ पर अपनी बहु इश्वरय राय बच्चन के नाम का विश्विद्याले यानि कि यूनिवर्सिटी बनाएंगे और वहाँ पर गाउवालों ने जैसे ये बास सुनी उनकी लिए तो एक खुशी की बास साबित होगी उनको लगा कि अगर अमिताब बच्चन अपनी फामिली के साथ आये है तो उनका गाउव वी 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 आईपी बना देंगे और एक हिसाब से अगर सेलिबरिटी अगर कही जाता है तो वहाँ लोगों की अलगी मनोकामना हो जाती है या ये कहें लोगों के मन में कुछ अलगी इच्छा जाहिर होने लगती है और कहीं न कहीं सेलिबरिटीज वो वादे भी करते हैं लेकिन क्या वादे वो सच में तबदील होते हैं वेल इसका तो पता नहीं लेकिन अगर इन गाउव वालों की बाते माने तो अमिताब बच्चन की फामिली उन बातों को पूरी तरह से भूल चुकी है जो इस तरह से वादा किया गया था मिताब बच्चन की फामिली की तरफ से वादा आज तक नहीं पूरा हो पाया है वेल पता नहीं आने वाले टाइम पर वो वादा पूरा होगा या नहीं वेल लेकिन इसका हर किसी को बे सबरे से इंतजार है तो दोस्तों ये था आज का special program अगर आप भी हमसे कोई ऐसे special story शेयर करना चुआते हैं celebrity से जुड़ी हुई तो आप हमें comment करके बरता सकते हैं comment करें और तब वो story हम इस program में share करेंगे इसके लावा mail भी कर सकते हैं next night news comment at the rate gmail.com पर लेकिन तब तक कि लिए दीजे मुझे जाजर पर मोर अपडेट प्लीज लाइक न सब्सक्राइब